आपका वाइपर एक्स्प्लेंड चैनल पर और आज हम देखेंगे अटैक ओन टाइटन के सीजन वन का रीकैप जिन्हें नहीं पता उन्हें बता दूं कि अटैक ओन टाइटन इस वन आफ ग्रेटेस्ट एनिमे आफ मॉडरन टाइम इस शो को great बनाती है इसकी बहतरीन स्टोरी और awesome characters जो आपको age of the seat experience देती है इस शो के अभी तक 3 सीजन आ चुके है और 4 सीजन भी इसी मन्त से start हो गया है तो आज इस वीडियो में मैं अटैक ओन टाइटन के सीजन वन को simple way में explain करूँगा जिन लोगों ने सीजन वन नहीं दे और अगर आप देख चुके हैं तो ends तक enjoy कीजिए सीजन वन रिलीज हुआ था 2013 में और इसमें 25 एपिसोड्स है सीजन वन की IMDB rating 8.8 है और rotten tomato पर ये 94% fresh है तो चलिए भिना वक्त जाया किये करते हैं शुरू सीजन वन कहानी की शुरुवात में हम देखते हैं इस शो के में हीरो एरन येगर को जो की एक डरावना सपना देख रहा था एरन अपने होमटाउन शिगानशिना में है शिगानशिना वाल के बाहर की चार डिस्ट्रिक्ट्स में से एक जो लगभग 50 मीटर उची वाल्स से घिरी हुई है इन वाल्स को बनाया गया है टाइटन से बशने के लिए करीब 100 साल पहले मानवता को एक नया दुश्मन मिला और ये थे जाइन्ट मॉनस्टर्स जिनहें टाइटन्स कहा जाता है ये टाइटन्स इंसानों को खाने लगे और मानवता को लगभग मिटा ही डाला और इनसे बशने के लिए इंसानों ने तीन बड़ी-बड़ी वाल्स बनाई सबसे बाहर की दिवार का नाम मार्या है एरन को उसकी childhood friend मिकासा जगाती है मिकासा के parents का कुछ लोगों ने murder कर दिया था तभी से मिकासा एरन की family के साथ रहती है दोनों घर के लिए निकल पड़ते हैं रास्ते में उन्हें harness मिलता है जो एक soldier है एरन harness से काफी घुसा है क्योंकि वो duty पर शराब पी रहा था और क्योंकि 100 सालों से कोई भी titan in walls को तोड़ कर अंदर नहीं आ सका था तो इन soldiers को वैसे भी कोई काम नहीं है इसके बाद scout regiment दीवारों के बाहर से आते हैं अब हमें यहाँ पर military structure को समझना होगा जिसे भी soldier बनना होता है उसे 3 साल तक military training academy जोइन करनी परती है और 3 साल बाद इन्हें चुनाव करना होता है कि इन्हें कौन सी military branch जोइन करना है यहाँ पर 3 branch है पहली the royal guard जिनका काम है राजधानी में रहकर राजा को protect करना दूसरी garrison regiment इनका काम है walls के अंदर शान्ती बनाया रखना और लोगों को protect करना तीसरी scouts regiment जिसमें सबसे काबिल और बहादूर soldiers होते हैं इनका काम होता है walls के बाहर जाकर titans की जानकारी इकठा करना और जरूरत पढ़ने पर उन्हें मारना क्योंकि ये वाला regiment titans से सीधे टकर लेता है सबसे जादा मौद भी इसी branch में होती है जब भी ये अपने mission से वापिस आते हैं तो इनके आधे से जादा members गायब होते हैं या बुरी तरह गायल होते हैं इस बार भी ऐसा ही हुआ है 80% soldier वापिस ही नहीं आए लेकिन ये सब देखकर भी Aaron बिल्कुल नहीं डरता वो scouts को असली hero मानता है और बड़ा होकर वो scout regiment को ही join करना चाता है घर जाने के बाद Mikasa Aaron के parents को बता देती है कि वो scouts join करना चाता है लेकिन उसकी mom इसके लिए उसे साफ मना कर देती है वहीं उसके dad जो कुछ दिनों के लिए बाहर जा रहे थे कहते हैं कि वो वापस आकर Aaron को घर के basement का secret बताएंगे इसके बाद Aaron और Mikasa अपने अच्छे दोस्त Armin के पास जाते है Armin कहता है कि वो भी एक दिन वाल्स के बाहर जाकर दुनिया देखना चाता है खासकर वो समुद्र देखना चाता है और तीनों decide करते हैं कि एक दिन वो दिवारों का शहर छोड़ देंगे और समुद्र को एक साथ देखेंगे और तभी एक धमाका होता है एक बहुत बड़ा टाइटन जो की वाल्स से बड़ा था वहाँ आ चुका था इसका नाम कॉलोसल टाइटन है ये टाइटन दिवार में एक लात मार के एक बड़ा छेत कर देता है और सैकडो टाइटन्स शहर के अंदर आ जाते हैं और चारो तरफ तबाही और मौत का तांडब होने लगता है एरन और मिकासा भाग कर अपने घर जाते हैं लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी थी एरन की माँ घर के मलबे में दब चुकी थी अचानक हानस वहाँ आ जाता है एरन अपनी माँ को बचाने के लिए उसे चिलाता है लेकिन उसका सामना एक डरावने टाइटन से हो जाता है और वो Aaron और Mikasa को उठा कर वहाँ से भागने लगता है वो Titan Aaron की मा को उठा कर खा लेती है Aaron अपनी आँखों के सामने अपनी मा को मरते हुए देखता है अब बचे हुए लोग भाग कर पहली Wall मारिया के अंदर जाने लगते हैं लेकिन तभी एक और Titan आता है इसका नाम Armor Titan है और ये सीधा Wall मारिया के में गेट को तोड़ देता है और Titans Wall मारिया के अंदर भी आ जाते हैं अब बचे हुए लोगों को दूसरी Wall रोज के अंदर जाना पड़ता है घुस्से से भरा हुआ Aaron कसम खाता है कि वो सारे Titans को खत्म कर देगा दो साल बाद Aaron Mikasa और Armin Military Training जोइन करते हैं यहाँ पर उन्हें तीन साल तक ट्रेनिंग करनी है यहाँ पर हमें कुछ साइट करेक्टर्स मिलते हैं शांत लेकिन फाइट में माहिर Annie खाने की शौकीन साशा छोटा और मजाकिया कौनी सभी लोग एक दूसरे को जानने लगते हैं ट्रेनिंग में इन्हें सिखाते हैं कि Titans Mindless और Slow होते हैं और उन्हें मारने का एक ही तरीका है उनकी गरदन के पीछे के हिस्से को काटना कहीं और काटने पर वो नहीं मरेंगे क्योंकि वो अपने body parts regenerate कर सकते हैं इसके लिए उन्हें ODM gear यूज करना सिखाया जाता है जिससे ये काफी तेजी से direction चेंज कर सकते हैं और Mikasa इसे आसानी से master कर लेती है और सभी इसे यूज करना सीख जाते हैं सिवाए Aaron के रात को Aaron अपने साथियों से पूछता है कि वो fail क्यों हो रहा है और फिर वो Rainer और Berthold से पूछते हैं अब वो उसे help तो नहीं कर सकते पर उनकी कहानी भी Aaron जैसी ही है उनके छोटे से गाउं को भी Titans ने बरबाद कर दिया था और इन लोगों ने भी Titans के डर को करीब से देखा था ये चारों बात करते हुए बाहर जाते हैं जहां Rainer बताता है कि ये सब खत्म होने के बाद वो बस अपने Homeland जाना चाहता है वो Aaron से पूछता है कि वो क्या चाहता है Aaron की पुरानी बेल्ट किसी कारण से तूटी हुई थी तीन साल बाद सभी अपने ट्रेनिंग कम्प्लीट कर लेते हैं Top 10 में थे Krista, Sasha, Connie, Marco, Gene, Aaron, Annie, Betholt, Rainer और Mikasa कुछ टाइम बाद उन्हें ये डिसाइट करना था कि उन्हें military की कौन सी ब्रांच में जाना है लेकिन अभी के लिए उन्हें ट्रोस्ट जिले में भेजा जाता है, experience के लिए Aaron, Mikasa और Armand फैसला करते हैं कि वो Scouts Regiment को जोइन करेंगे और साथ मिलकर समुद्र देखेंगे अगले दिन उन्हें यहाँ Hanas मिलता है Hanas माफी मांगता है कि वो उस दिन Aaron की मा को बचा नहीं सका इनका पूरा ग्रुप वाल के उपर पेट्रोलिंग करने लगता है और सब कुछ सही जा रहा था Aaron की दिमाग में यही सब चल रहा था कि Titans को इनसान हरा देंगे और इनसान की ही जीत होगी कि तभी Aaron के पीछे कॉलोसल टाइटन प्रकट होता है और इस वाल का में गेट तोड़ देता है साथ ही वाल पर रखी कैनन को भी डेस्ट्रॉई कर देता है जिसका मतलब यह टाइटन दूसरों की तरह ना समझ नहीं है और इंटेलिजेंट है Aaron पूरे घुसे में उस पर अटेक करता है लेकिन वो हवा में गायब हो जाता है टाइटन्स ट्रोस्ट शहर के अंदर घुसना शुरू कर देते हैं जबकि स्काउट्स किसी मिशन से बाहर गए हुए थे अब गेरिसन रेजिमेंट और Aaron के ग्रूप को ही इन से लड़ना होगा सभी को अलग-लग ग्रूप्स में बाट दिया जाता है और सभी टाइटन्स पर अटेक कर देते हैं लेकिन टाइटन्स कई सारे सोलजर्स को एक-एक करके मारने लगते हैं इनके सर पर मौत नाच रही थी ये सब देखकर आर्मिन भी डर के पैरलाइज हो जाता है और टाइटन्स आर्मिन को उठा के खाने लगता है लेकिन तभी Aaron वहाँ आ जाता है और आर्मिन को बचा लेता है लेकिन Aaron खुद नहीं बच पाता और टाइटन उसे खा जाता है और शो का मेन हीरो मारा जाता है हर कोई डरा हुआ था कुछ लड़ रहे थे, कुछ छुप रहे थे और कुछ लोग तो सुसाइट भी कर रहे थे मिकासा को भी एरन की ही चिंता हो रही थी लेकिन जब वो आर्मिन के पास जाती है टाइटन से घिर जाती है और वो अपनी सारी उमीद खो चुकी होती है लेकिन मिकासा अपनी टूटी ब्लेट से भी लड़ने के लिए खड़ी हो जाती है जैसे ही वो टाइटन मिकासा को खाने वाला था एक दूसरा टाइटन कहीं से आता है और उस टाइटन को मार देता है ऐसा पहली बार हुआ था कि एक टाइटन दूसरे टाइटन को मार रहा था आर्मिन मिकासा को रेस्क्यू कर लेता है और नया टाइटन दूसरे टाइटन को मारना जारी रखता है आर्मिन बाकी के ग्रूप के साथ प्लान मनाता है कि उन्हें इस नए टाइटन का यूज करना चाहिए बाकी के टाइटन को भगाने के लिए लेकिन नया टाइटन अपनी लिमिट पर पहुँच जाता है और दूसरे टाइटन उसे खाने लगते हैं और नया टाइटन गिर जाता है सफेद धूए के बीच हम देखते हैं एरन को जो जिन्दा था और नय टाइटन की गर्दन में था जिसका मतलब ये था कि ये नया टाइटन कोई और नहीं बलकि खुद एरन है और उसके हाथ पैर भी जो कट चुके थे वो हील हो जाते हैं अब ये देख वाल रोस के अंदर सोल्जर्स एरन मिकासा और आर्मिन को घेर लेते हैं सोल्जर्स उसे मॉंस्टर समझ रहे थे और एरन को मारना चाहते थे एरन को एक सपना आता है कि उसके फादर ने उसे एक इंग्जेक्शन लगाया था और उसे समझ आता है कि उसे उस चाबी को यूज करके बेस्मेंट के सीक्रेट को जानना होगा और अपनी इस नई पावर को मास्टर करना होगा गार्ड्स एरन पर कैनन फायर करते हैं लेकिन एरन अपने हाथ को काटता है और अपनी टाइटन बॉडी का आधा हिस्सा सम्मन कर लेता है और उसे रोक लेता है अब आर्मिन आ गया आता है और सभी गार्ड्स को कन्वेंस करता है कि उन्हें एरन को एक चांस देना चाहिए वो मानवता की आखरी उम्मीद हो सकता है मिलिटरी कमांडर पिक्सेस वहां आते हैं और एरन को बचा लेते हैं इसके बाद वो एरन और आर्मिन के साथ एक प्लान बनाते हैं एरन फिर से टाइटन बन कि एक बड़ा बोल्डर उठा के उस गेट को सील कर सकता है जो कॉलोसल टाइटन ने तोड़ा था जिससे बागी टाइटन अंदर नहीं आ पाएंगे पिक्सास अपने बागी के सोलजर्स को ये प्लान बताता है और सभी डरे हुए होकर भी एगरी करते हैं और एक ग्रुप एरन के साथ भेजा जाता है और बागी सोलजर्स टाइटन्स को दूसरी तरफ उलजाय हुए थे एरन फिर से टाइटन में ट्रांसफॉर्म होता है लेकिन वो अपनी टाइटन बॉड़ी को कंट्रोल नहीं कर पाता और मिकासा पर ही अटेक कर देता है और बेहोश हो जाता है आर्मीन एरन के पास आता है और उसे अपना सपना याद दिलाता है जिससे एरन जाग जाता है और अपनी टाइटन बॉड़ी को पूरी तरह कंट्रोल कर लेता है फिर वो बड़ा सा पत्थर उठाता है और इसके साथ ही वो होल की तरफ चल पड़ता है बाकी सोल्जर्स को एहसास होता है कि उन्हें एरन को बाकी टाइटन से प्रोटेक्ट करना होगा और उसका रास्ता साफ करना होगा भले ही ऐसा करने पर उनकी जान ही क्यों ना चली जाए एरन आगे बढ़ता है और उस गेट को सील करने में काम्याब होता है ये मानफता की टाइटन्स के खिलाफ पहली जीत थी और अंदर के टाइटन्स को स्काउट्स लीजन और कैप्टन लिवाई मार देते हैं लेकिन दो टाइटन्स को जिंदा पकड़ा जाता है उन पर रिसर्च करने के लिए इसके बाद वो मरे हुए लोगों को इकठा करते हैं अंगिनत लाशों में मार को भी था जिसका ओडियम गियर किसी कारण से गायब था एरन एक जेल के अंदर जागता है उसके सामने थे स्काउट्स रेजिमेंट के कमांडर आर्विन स्मित और साथ में वन आफ दा बेस्ट सोलजर कैप्टन लिवाई दोनों उसके टाइटन प ताकि सभी टाइटन्स को मार सके आर्विन एरन पर भरोसा कर उसे स्काउट्स में शामिल कर लेता है लेकिन अभी एरन का कोट में ट्रायल होना था कुछ दिनों बाद सर्वे कॉप्स की लीडर हांजी इस लीडर माइक के साथ एरन को जेल से निकाल कोट रूम ले जाते हैं मिलिटरी रैंक्स एरन को मारने को कहते हैं लेकिन आर्विन कहता है कि वो एरन को यूज कर शिगांशिना डिस्ट्रिक्ट भी वापिस ले सकते हैं इसके बाद कैप्टेन लिवाई एरन को बुरी तरा पीट देता है और ये कहता है कि Aaron ने कुछ भी गलत किया तो उसे तुरंथ मार देगा इस से सहमत होकर Aaron को स्काउट्स के हवाले कर दिया जाता है और Aaron Levi Square जॉइन करता है जिसमें इनके अलावा थे Allbow, Gunther, Eld और Petra ये अपने पुराने Headquarters में जाते हैं यहां Hanji Aaron को अपने experiments के बारे में बताती है जो उसने उन दोनों Titan पे किया था उन्हें पता चला कि Titans बिना Sunlight के रुक जाते हैं और उन्हें जिन्दा रहने के लिए Sunlight के अलावा और कुछ नहीं चाहिए ना खाना ना पानी वो इनसानों को तो सिर्फ मज़े के लिए खाते हैं लेकिन कुछ दिनों बाद उन दोनों Titans को किसी ने मार दिया और अपराधी इन्हीं के बीच छुपा है इधर बाकी के लोग decide करते हैं कि उन्हें कौन सी ब्रांच को जॉइन करना है एनी आर्मिन से कहती है कि वो जिन्दा रहना चाहती है इसलिए वो Royal Guard चूस करेगी फैसले का दिन आ चुका था और सिर्फ 21 लोग ही स्काउट्स रेजिमेंट को जॉइन करते हैं डर इनको भी लग रहा था लेकिन अब पीछे मुरने का सवाल भी नहीं था इसके एक महीने बाद सभी वॉल रोस के बाहर जाते हैं इनका मिशन था वॉल मारिया तक पहुँचना और अब ये टाइटन्स के इलाके में थे ये आर्विन के फॉर्मेशन के हिसाब से अलग-अलग टीम में बढ़ जाते हैं इनकी पूरी कोशिश थी कि ये टाइटन को अवॉइट करके आगे बढ़ें और ये ऐसा ही कर रहे थे लेकिन तभी वहाँ एक इंटेलिजन टाइटन आता है ये एक फीमेल टाइटन थी जो सीधा ग्रुप्स को मारना शुरू कर देती है ये भी एरन की तरह एक टाइटन शिफ्टर है फीमेल टाइटन आर्मिन की स्क्वैट के लोगों को भी मार देती है लेकिन वो आर्मिन को मारने से पहले उसका फेस देखती है और फिर उसे जिंदा वहाँ छोड़ कर वहाँ से आगे बढ़ जाती है राइनर और जीन आर्मिन के साथ हो जाते है और तीनों उस फीमेल टाइटन का पीछा करते है राइनर उसे मारने जाता है लेकिन वो उसे पकड़ लेती है राइनर उसकी पकड़ से बच निकलता है और फीमेल टाइटन एरन की तरफ भागने लगती है Krista कुछ होर्स को लेकर इनके पास आती है और ये बाकी के ग्रूप्स को फीमेल टाइटन की चेतावनी देते हैं और फीमेल टाइटन एक एक करके Squads को मारते ही जा रही थी Levi Squads एक जाइंट फोरेस्ट में एंटर करते हैं कुछ soldiers पेड़ो पर चढ़ जाते हैं इरन टाइटन में ट्रांसफॉर्म होने को बोलता है लिवाई कहता है कि टैसला उस पर है लेकिन बाद में उसे पच्टावा ना हो और एरन भी लिवाई पर भरोसा करके आगे बढ़ता है और जैसे ही फीमेल टाइटन एरन को पकड़ने वाली होती है एर्विन एक सिगनल देता है एर्विन की स्क्वैड ने इसके लिए जाल बिचाया हुआ था और वो देख सकते हैं कि इस टाइटन के अंदर कौन है इधर आर्विन को रियलाइज होता है कि अगर फीमेल टाइटन उन्ही में से कोई एक है तो कॉलोसल और आर्विन टाइटन भी उन्ही के बीच छुपे होंगे और उन्हें पता करना होगा कि वो कौन है लिवाई और आर्विन फीमेल टाइटन की गर्दन काटने की कोशिश करते हैं लेकिन इस टाइटन के पास एक पावर है जिससे कि वो अपने शरीर का कोई भी हिस्सा क्रिस्टल की तरह हाड कर सकती है अचानक वो टाइटन चिलाती है और नॉर्मल टाइटन उनके पास आकर उसकी बॉड़ी को खाने लगते हैं और अब सोलजर्स को पीछे हटने पर मजबूर होना पड़ता है उनका मिशन फेल हो गया था इर्विन को रियलाइज होता है कि जो लड़की फीमेल टाइटन की बॉड़ी में थी वो ओडियम गियर का यूज़ कर भाग गई होगी तभी लिवाई स्क्वैट के पीछे वो फीमेल टाइटन फिर से अपियर होती है और एक-एक करके पूरे स्क्वैट मेंबर्स को मार देती है एर्विन को रियलाइज होता है कि उसे पहले ही टाइटन बन जाना चाहिए था लेकिन वो अब टाइटन में ट्रांसफॉर्म होता है और फीमेल टाइटन से फाइट करने लगता है दोनों hand to hand combat में लडते हैं लेकिन female titan इसमें skilled थी और Aaron उसे चू भी नहीं पा रहा था साथ ही उसके पास hardening power भी थी वो Aaron titan को हरा देती है और उसकी गर्दन से Aaron को निकाल कर अपने मूँ में भर लेती है लेकिन तभी वहां Mikasa और Levi आ जाते हैं दोनों team work करके उस female titan से लडते हैं और Aaron को बचा लेते हैं लेकिन female titan भाग निकलती है scout regiments वापस walls के अंदर आ जाते हैं इनके ही सारे soldiers मारे गए थे और अब Irwin को Aaron, military police को सौपना होगा इधर हम capital district देखते हैं जहां Annie ने military police में join किया था और scouts को capital तक लाने का काम military police को दिया जाता है जहां Aaron का trial होगा रास्ते में Annie को आर्मिन मिलता है वो Aaron को यहां से भगाने का प्लान कर रहा था और उसे Annie की help चाहिए और Annie मान जाती हैं वो दोनों Aaron और मिकासा के पास जाते हैं फिर वो एक underground tunnel में जाने लगते हैं लेकिन Annie मना कर देती है यह actually एक जाल था Annie के लिए आर्मिन को पहले ही शक हो गया था कि मारको का odium gear Annie ने चुराया था और उन दोनों Titans को भी इसी ने मारा था और Annie ही female Titan है इसी लिए Annie ने आर्मिन को नहीं मारा था Annie हसने लगती है और अपनी finger card के female Titan में transform हो जाती है सभी scouts उस पर attack कर देते हैं आर्मिन को जीन मिलकर उसे trap में फसा लेते हैं लेकिन वो आसानी से उसे तोड़ देती है काफी मुश्किल के बाद Aaron भी Titan में transform हो जाता है Aaron और Annie battle करते हैं लेकिन एनी जीत रही थी पर Aaron उसके moves समझ कर counter attack करने लगता है लेकिन फिर भी वो Aaron को हरा के उसका सिर्प फोर देती है और wall की तरफ भागने लगती है लेकिन घुस्से से भरा Aaron उसके पीछे आता है और उसे जमीन पर गिरा देता है और उससे लडने की कोशिश करता है लेकिन एनी उससे बचके wall पर चड़के भागने की कोशिश करती है लेकिन मिकासा उसकी उंगली काट देती है और वो गिर जाती है और Aaron उसके हाथ पैर चीर देता है लेकिन इससे पहले वो एनी को बाहर निकाले वो चमकने लगती है और उसके आसपास एक क्रिस्टल बन जाता है इधर कैप्टन लिवाई एरन को उसकी टाइटन बोडी से काट कर बाहर निकालता है हम एनी को एक विशाल क्रिस्टल के अंदर देखते हैं जिसके अंदर एनी बेहोश थी सबको रियलाईज होता है कि उन्हें एनी से कोई जवाब नहीं मिलेंगे जब तक वो उससे बाहर नहीं निकल जाती स्काउट्स क्रिस्टल को ले जाते हैं इधर अर्विन काउंसिल से मिलता है और उन्हें कन्वेंस कर लेता है कि एरन उनकी साइड है वहां का एक हिस्सा गिर जाता है और वाल के अंदर हमें एक कोलोसल टाइटन का फेस दिखता है जिसका मतलब इन वाल्स में टाइटन को कैद किया हुआ है और Attack on Titan का Season 1 यहीं खत्म हो जाता है तो दोस्तों आपको यह सीजन कैसा लगा? कॉमेंट करके जरूर बताइए और यह भी कि आपका फेवरेट AOT केरेक्टर कौन है और अगर आपको आज का यह वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करने में बिल्कुल भी कंजूसी मत करना Attack on Titan के Season 2 में हमें और भी सवालों के जवाब मिलेंगे जैसे कि कॉलोसल और आर्मर टाइटन कौन है और हमें दो नए टाइटन शिफ्टर भी देखने को मिलने वाले है और हम जल्द इसे जल्द Season 2 पर वीडियो लाने की कोशिश करेंगे तो अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर करें और बगल की घंटी दबा कर आल पर क्लिक जरूर कर देना ताकि हमारे एक भी वीडियो आपसे मिस न हो सके मैं मिलता हूँ आपसे बहुत ही जल्द Attack on Titan के Season 2 के साथ